हेलो हाय व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? होप आप लोग अच्छे होंगे। आज हम देखने की कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट 48 आवर्स में आपकी लाइफ में क्या हो सकता है। ठीक है, प्लीज़ डिवाइन, ये कलेक्टिव जनरल रीडिंग है, जितना रेजोनेट करे उतना लें, जितना आपको लगे कि ये मैसेज आपके लिए है, क्योंकि चाहे और कोई हमें गाइडेंस दे या ना हमें सही लगे, लेकिन जो हमारा, जो हमारी इंट्यूशन हमें गाइड कर देती है कि ये जो है हमसे रेजोनेट हो रही है। ठीक है, आप पहले अपने विजुअलाइज कर लीजिए अपनी जो भी सर्कमस्टांसेस चल रहे हैं, अपने आप को, अपनी परिस्थिति को, या जिसके पर्टिकुलर किसी चीज़ के लिए देखना चाहते हैं उसको विजुअलाइज कर लीजिए, अपने मन में सोच लीजिए। जो आप कार्ड से पूछिए कि मैम के थ्रू हमें एग्जैक्ट आंसर मिले। ठीक है, तो देखने की कोशिश करते हैं कि नेक्स्ट 48 आवर्स में आपकी लाइफ में क्या हो सकता है। प्लीज़ डिवाइन गाइड कीजिए। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, देखिए ये कार्ड ये दिखाता है कि नेक्स्ट 48 आवर्स में आप अपनी वैल्यू को समझेंगे। ठीक है, जैसा कि आप बहुत खूबसूरत हैं, ये कार्ड को देख के पता लग रहा है मेरे व्यूज, व्यूअर्स जो हैं। ये कार्ड हमें ये भी दिखाता है कि एक इंसान सर्वगुणों संपन्न होते हुए भी कुछ छोटी-छोटी चीज़ें ऐसी हैं जिनसे वो फियर खा जाता है, जिससे वो मात खा जाता है, चाहे वो उसके इमोशंस हैं, चाहे वो उसकी अननेसेसरी टेंशन लेना, चाहे ज़्यादा से ज़्यादा पास्ट में रहना। ठीक है जी, तो ये आपकी एनर्जी आई है। प्लीज़ डिवाइन गाइड करें मेरे व्यूअर्स की लाइफ में नेक्स्ट 48 आवर्स में उनकी लाइफ में क्या हो सकता है। नेक्स्ट 48 आवर्स में ये कार्ड्स हमें ये भी दिखाता है कोई इंसान आपको लेके बहुत पैशनेट है, जो बहुत ही आपको खूबसूरत और बेइंतहा जो है आपके लिए पैशनेट है, क्योंकि आपको वो बहुत खूबसूरत मानता है। ठीक है जी, ओके। आपके पास नेक्स्ट 48 आवर्स में पैसा आ सकता है, अबंडेंस आ सकती है, या आपको अगर वो चीज़ सब आपके पास है लेकिन आप उस चीज़ को फील नहीं कर पा रहे थे, जैसा कि मैंने बोला ना क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी में है कि सब कुछ होते हुए भी आपको कुछ नेगेटिविटी, कुछ फियर्स या कुछ, जैसे कई बार क्या होता है हमारे पास वो नज़र ही नहीं होती, वो हमारा मन ही नहीं होता जो हमारे पास जो है उसको सोच सके। ठीक है, तो वो चीज़ आपके पास नेक्स्ट 48 आवर्स में आपको फील होने वाली है कि या तो आपके पास मनी आने वाली है, पैसा आने वाला है, अबंडेंस आ रही है। ठीक है, और उसकी रियलाइजेशन हो रही है सबसे बड़ी बात, ठीक है जी। नेक्स्ट 48 आवर्स में आप बड़ा अबंडेंट फील, अबंडेंट कब फील करते हैं हम एक्चुअली? अबंडेंट हम तभी फील करते हैं ना जब हमारे पास जो चीज़ है उसके लिए हम ग्रैटिट्यूड दे रहे हैं, उसके लिए हम थैंकफुल हैं, उसके लिए हम भगवान को बार बार सोच रहे हैं कि भगवान आपने मुझे ये भी दिया, ये भी दिया, ये भी दिया। कहते हैं ना सोच चेंज और तो डेस्टिनी चेंज। तो आपकी सोच पॉजिटिव होती मुझे नेक्स्ट 48 आवर्स में नज़र आ रही है, ठीक है जी। देखिए कोई इंसान है जो आपको लेके बहुत पैशनेट है, आपके साथ फैमिली देखता है, आपके साथ कंप्लीशन देखता है, फैमिली बनाना चाहता है आपके साथ, उसका कोई कॉल या टेक्स्ट आपको आ सकता है नेक्स्ट 48 आवर्स में। नेक्स्ट 48 आवर्स में और क्या हो सकता है भगवान जी बताइए। यूनिवर्स कार्ड्स प्लीज़, हम स्पिरिट गाइड्स मेरे व्यूअर्स की लाइफ में देखिए आप बहुत वाइज, मैंने बोला ना आप, आपकी ना एक तरह से जैसे एक होता नहीं जो चीज़ें आपके पास पहले भी थी वो चीज़ें, लेकिन आप उनको रियलाइज़ नहीं कर पाते थे, आप उनको उसके लिए ग्रैटिट्यूड, आप अबंडेंट माइंडसेट में नहीं से नहीं थे, ठीक है। तो आप बहुत ज़्यादा वाइज, वाइज और एक तरह से अवेकंड, दोनों चीज़ें आप वो चीज़ें नेक्स्ट 48 आवर्स में फील करने वाले हैं। और बताएँ भगवान जी नेक्स्ट 48 आवर्स में मेरे व्यूअर्स की लाइफ में क्या हो सकता है। देखिए नेक्स्ट 48 आवर्स में आप ना अपने गार्ड अप रखेंगे। एक्चुअली आप क्या है, पहले आप इजीली जो है दूसरों के लिए किसी की बातों में आ जाते थे, या फिर कोई आपको ज़रा सा मतलब एक पैम्पर करता था तो आप खुश हो जाते थे, आप उसी तरफ ही। अब आप ना आपके अंदर जो है वो, वो आ रहा है, एक वाइज हो रहे हैं आप बहुत ज़्यादा, क्योंकि यहाँ हर्मिट का कार्ड अवेकनिंग और वाइज होने को दिखाता है, ठीक है। तो अब जो है आपने अपने गार्ड अप कर लिए हैं, आपने अब आप अपनी वैल्यू को समझे हैं। नेक्स्ट 48 आवर्स में आप बहुत ज़्यादा अपनी वैल्यू को और बड़े अबंडेंट माइंडसेट में रहेंगे, ठीक है। आप इस माइंडसेट में रहेंगे कि ठीक है अगर आपको कोई प्रायोरिटी देता है तो आप उसको देंगे, नहीं तो आप मतलब चेज नहीं करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट 48 आवर्स में देखिए आपका ये व्हील ऑफ फॉर्च्यून आया है, तो हो सकता है आपका कोई एक किसी के साथ कोई न्यू कनेक्शन हो, न्यू बिगिनिंग हो, कोई सोशल साइट के थ्रू, या देखिए ये बड़ा एक सिक, जैसे कहते हैं ना एक मतलब कुछ ही लोगों से रेजोनेट होगा ये वाला मैसेज कि कोई ऑनलाइन आपको मिले, ऑनलाइन या सोशल साइट पे, हो सकता है वो किसी दूसरी कंट्री से भी हो सकता है। तो यहाँ पे नेक्स्ट 48 आवर्स में मुझे मैसेज मिला, मैंने दे दिया आपको। या आपको जैसे एक गुड लक का कोई न्यूज़ मिल सकता है जिससे आपको एक जीत का अनुभव होगा, आपको लगेगा कि आपने ये चीज़ विन कर ली, ठीक है। तो नेक्स्ट 48 आवर्स आपका बहुत अच्छे मुझे नज़र आ रहे हैं मेरे व्यूअर्स के। आपको खुद में ही लगेगा कि एक न्यू स्टार्ट है, एक न्यू विज़न आपके अंदर आया है, ठीक है। प्लीज़ डिवाइन गाइड करें नेक्स्ट 48 आवर्स में मेरे व्यूअर्स की लाइफ में क्या आ सकता है। देखिए, आप फ्रूटफुलनेस की तरफ देखेंगे, आप चीज़ों को एक नज़रिया जो है आपने अपना चेंज आपको लगेगा, ठीक है। जैसा कि मैंने बताया है, कोई इंसान आपके लिए पैशनेट है, इस इंसान ने हो सकता है पास्ट में आपको दुख भी दिया, आपका दिल भी तोड़ा है, ठीक है। ये इंसान आपको कॉल टेक्स्ट कर सकता है, आपके लिए पैशनेट है, आपको बड़े हाई रिगार्ड्स में देख रहा है, ये टावर मोमेंट को ख़त्म करना चाहता है ये इंसान, ठीक है। आपके लिए इनसिक्योर हो रहा है, आपके बिना स्लीपलेस नाइट्स हैं, अपनी एरोगेंसी को ख़त्म करेगा अब ये इंसान। इसको अब जो है आप अपनी पूरी पावर में नज़र आ रही हैं, ठीक है। ओके व्यूअर्स, तो आपकी नेक्स्ट 48 आवर्स में और क्या हो सकता है भाई बताइए भगवान जी। देखिए, आपकी बर्डन कम होगी, जो आप काफ़ी टाइम से बर्डन, आप ना जैसे एक आपकी जो इमेच्योरिटी अगर आप दिखाते थे वो आपने बंद कर दी है दिखानी। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि आप चीज़ों को चेज नहीं करेंगे, इस अबंडेंट माइंडसेट में रहेंगे तो आपको आपका पर्सन आपके लिए बहुत पैशनेट है, जो भी पार्टनर है, जजमेंट डिवाइन, क्योंकि पास्ट में हो सकता है आपने अपनी लाइफ में टावर मोमेंट देखे हैं या ऐसे इंसानों से आप फेस रूबरू हुए हैं, उन लोगों से जिन्होंने आपको धोखा, झूठ, फरेब किया है, तो अब आप बहुत वाइज हो गए हैं, ठीक है। आपने अपने गार्ड्स अप कर लिए हैं, तो ऐसी एनर्जी रहने वाली है आपकी नेक्स्ट 48 आवर्स में। आपको एक, एक गुड फॉर्च्यून, एक न्यू बिगिनिंग, एक अपने आप में ही नज़र आएगा, और ये है भी फैक्ट, ठीक है। ओके व्यूअर्स, तो ये थी आपकी नेक्स्ट 48 आवर्स की रीडिंग। क्या हो सकता है नेक्स्ट, इसमें एक एंजल मैसेज भी ले लेते हैं। देखिए, अगर आप किसी कनेक्शन को ध्यान में रख के कर रहे हैं तो ये आपका डेस्टाइंड कनेक्शन है लवर्स का, ठीक है। दोनों तरफ फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं, डेस्टाइंड कनेक्शन है आपका। प्लीज़ डिवाइन गाइड कीजिए नेक्स्ट 48 आवर्स के लिए कोई मैसेज मेरे व्यूअर्स के लिए बताइए। लुक फॉर अ साइन, देखिए जैसा कि व्हील ऑफ फॉर्च्यून आया था, यहाँ पे हमारे पास टेन ऑफ पेंटिकल भी आया है, तो टावर मोमेंट कोई जो है, कोई नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन या कुछ ख़त्म हो रहा है, ठीक है। आपको साइन दिखेगा कोई, डिवाइन की तरफ से परफेक्ट टाइमिंग। मे बी हो सकता है आपका किसी चीज़ को लेकर जिसके लिए भी आप ज़्यादा चिंतित हैं तो परफेक्ट टाइम आने वाला है, ठीक है, चाहे वो किसी पर्सन के लिए, चाहे वो किसी भी सिचुएशन के लिए, ठीक है, तो वो चीज़ होने वाली है, मतलब I mean to से जो भी जिस चीज़ के लिए भी। Look for a sign, peaceful resolution. Wow, देखिए आपका ना, मतलब अगर आप किसी प्रॉब्लम में हैं तो जजमेंट का कार्ड भी यहाँ पे यही दिखा रहा है कि रिजोल्यूशन होता नजर आ रहा है। हेल्पफुल पीपल आपकी लाइफ में, आपको कुछ लोग हैं जो आपको, आपको डिवाइन पे ट्रस्ट रखना है। कुछ लोग आपको ऐसे मिलेंगे अगर आप किसी भी दुविधा में या किसी ट्रबल में या किसी भी बुरी उसमें चल रहे हैं या जिसके लिए आप चिंतित हैं, वहाँ से आपको निकालने के लिए, आपकी सोच को अबंडेंट बनाने के लिए, ठीक है, जैसा कि कार्ड्स में हमें पहले ही नज़र आ चुका है। तो कार्ड्स बहुत अच्छे हैं, बी ऑप्टिमिस्टिक, हमेशा अच्छा सोचिए तो आपके साथ अच्छा होगा, ठीक है। ग्रैटिट्यूड दीजिए डिवाइन को, क्योंकि बहुत अच्छे कार्ड आए हैं। नेक्स्ट 48 आवर्स में आप बहुत पॉजिटिव रहने वाले हैं और जो चीज़ों की वैल्यू आप पहले नहीं समझते थे, जो आपके पास ऑलरेडी थी लेकिन आप उसको रिकग्नाइज नहीं करते थे कि हाँ ये सब कुछ मेरे पास है, उसके लिए थैंकफुल नहीं होते थे, ग्रैटिट्यूड नहीं दिखाते थे, तो अब आप मन से वो चीज़ें आपको नेक्स्ट 48 आवर्स में ये चेंज जो है अपने आप में फील होने वाला है, ठीक है जी। Okay viewers, love you all, take care. ये थी आप लोगों की एक ज़्यादा शॉर्ट तो नहीं पर क्विक एनर्जी आप लोगों की कि नेक्स्ट 48 आवर्स में अगले दो दिन में आप किस एनर्जी में रहने वाले हैं। Okay viewers, love you all, take care, bye bye. अपना ध्यान रखिए, you are very precious.